gurgaon के काफ़ी वरिष्ठ नेता जो संपर्क में है और बहुत जल्द आप देखिएगा congress का कुनबा बहुत बड़ा हो जाएगा, घर वापसी बहुत लोगों की हो।
जी जी। नमस्कार, मैं हूं मनप्रीत और आप देख रहे हैं आपका अपना चैनल वायरल सच। विधानसभा के चुनावों की बातचीत लगातार शुरू हो रही है, सरगर्मियां बढ़ती जा रही हैं, सियासी संग्राम दोबारा शुरू होने वाला है लोकसभा के बाद। तो चलिए इसी के ऊपर बातचीत करने के लिए आज हमारे साथ congress के वरिष्ठ नेता पंकज डावर मौजूद है। आइए उनसे बातचीत करते हैं और जानते हैं कि उनका क्या कहना है। नमस्कार सर, बहुत बहुत स्वागत है आपका।
नमस्कार जी, आपके सभी दर्शकों का भी अभिवादन करता हूं।
सर, क्या कहेंगे कि लोकसभा के चुनावों में जो है इस बार काफी भारी मात्रा में लोगों ने अपना प्यार जताया और विधानसभा चुनावों की बात करें पिछली बार तो आंकड़े काफी कम थे। क्या लग रहा है कि जनता का प्यार मिल रहा है अब?
देखिए, सबसे पहले तो मैं gurgaon लोकसभा की जनता का बारंबार धन्यवाद करता हूं, अभिवादन करता हूं कि आप लोगों ने जिस तरीके से भारी प्यार और समर्थन raj babbar जी को congress के प्रत्याशी, इंडिया गठबंधन के प्रत्याशी को दिया, उसके लिए आपका बारंबार धन्यवाद। देखिए, जनता मन बना चुकी है।
जी।
जिस तरीके से आप देखिए कि वोट प्रतिशत बढ़ा, साफ जाहिर होता है कि आने वाला समय जो है वो congress का है। जिस तरीके से लोगों का रुझान आ रहे हैं और लोग दिन प्रतिदिन आप देखिए ज़्यादा से ज़्यादा लोग आज congress पार्टी में अपना विश्वास जता रहे हैं, congress पार्टी ज्वाइन कर रहे हैं। मैं आपके माध्यम से उन सब का भी स्वागत करता हूं और आने वाले नेताओं का भी स्वागत करता हूं कि जो बहुत जल्द congress को ज्वाइन करने वाले हैं।
क्या कहेंगे कि जितने भी कार्यक्रम हुए raj babbar साहब के, आप उनके साथ ही मौजूद थे, एक पंजाबी नेता के रूप में आप गुरुग्राम से उभरे, तो क्या विधानसभा की तैयारी भी माना जा सकता है इसको?
देखिए, raj babbar जी gurgaon से चुनाव लड़े और बीइंग ए कांग्रेसी कि मैं congress का सिपाही हूं, raj babbar जी के अलावा कोई और होता तब भी मैं साथ ऐसे ही लगता।
जी। जी। जी।
इस बात से कोई फर्क नहीं पड़ता, जो congress का कैंडिडेट gurgaon में आएगा उसका झंडा बुलंद करने का काम हर कार्यकर्ता gurgaon का अवश्य करेगा और सबने करा भी है। इनका जो चुनाव लड़ा, आप देखिए, कोई भी कार्यकर्ता हो, ऐसा एक भी आप कार्यकर्ता बता दो जिसकी इस चुनाव में भागीदारी ना हो, चाहे वो आम आदमी पार्टी के कार्यकर्ता हो, चाहे congress के कार्यकर्ता हो, सबने मिलजुल कर एक ऐसा रूप उस चुनाव को दिया जो देखने लायक था और उसका रिजल्ट आप लोगों के सामने है।
जी।
और जहां तक रही विधानसभा की तैयारी की, देखिए मैंने आपको पहले भी कहा है कि मैं पार्टी का सिपाही हूं।
जी।
पार्टी जिसको चाहे वो चुनाव लड़वा सकती है।
जी।
पार्टी मुझे लड़वाएगी तो बिल्कुल लड़ूंगा, किसी और को लड़वाएगी तो उसका भी झंडा बुलंद करूंगा। तो हम तो पार्टी के सिपाही है, पार्टी जहां मर्जी चाहे हमें वहां लगा सकती है। तो इसमें ऐसा कुछ नहीं कि विधानसभा का चुनाव लड़ना ही लड़ना है या नहीं लड़ना, पार्टी की जैसी इच्छा होगी वैसा बिल्कुल किया जाएगा।
Raj Babbar जी ने चुनावों के बाद भी जो है सबसे पहले वो मीडिया के समक्ष भी आए, उन्होंने अपनी बात रखी और दूसरी बात करें कि धन्यवाद दौरे भी हैं, लगातार जारी हैं। क्या कहना है कि अपना जो वोट बैंक है उसको और मजबूत रखने का प्रयास किया जा रहा है?
देखिए, नैतिकता के आधार पर कि सात लाख लगभग चौंतीस हजार लोगों ने उनको वोट दिया, उनका एक धन्यवाद करना बनता भी है।
जी। जी। जी।
एक नैतिकता के आधार पर उन्होंने लोगों का धन्यवाद किया कि भाई जितने लोगों ने आज इतने परिवारों ने इतने कम समय में जो उनको अपनाया उसके लिए एक धन्यवाद, एक दौरा उन्होंने किया बादशाहपुर में, gurgaon में, मेवात में, रेवाड़ी में, पूरे लोकसभा में करा।
जी।
तो उसी के तहत इससे congress पार्टी को और मजबूती मिलेगी। मैं तो कहता हूं कि मजबूत हो चुकी है। आज आप अगर congress का ग्राफ देखेंगे दिन प्रतिदिन बढ़ता चला जा रहा है। आज लोग congress की तरफ देख रहे हैं क्योंकि विकास जिस तरीके से congress ने करवाया था और उसके विपरीत विनाश वो भाजपा ने कराया, वो आज सबके सामने है।
जी।
तो मैं दावे के साथ कहता हूं कि आने वाला समय congress का है।
सर, अब अगर बात करें विधानसभा के चुनावों की, लोकसभा चुनाव में तो हम कहें कि गठबंधन की सरकार थी, अब गठबंधन नहीं है, तो क्या कार्यकर्ताओं की जो कमी है वो खलेगी अब?
देखिए, गठबंधन ये हाई लेवल से आया और लोकसभा के लिए गठबंधन था।
जी।
देखिए, उन लोगों ने बहुत साथ दिया, चाहे वो gurgaon की बात हो, चाहे कुरुक्षेत्र में हमारे कार्यकर्ताओं ने करा या कहीं भी, जब तक आम आदमी की पार्टी के साथ गठबंधन था तो इन लोगों के साथ काफी अच्छा तालमेल बन के रहा। देखिए, और आगे का अब फ्यूचर क्या होगा वो तो भगवान जाने या फिर उच्च नेता जाने के भाई आगे गठबंधन जारी रहेगा कि नहीं। लेकिन अभी स्टेटमेंट आई थी कि गठबंधन सिर्फ लोकसभा के लिए था, तो उस हिसाब से एक तरह की congress पार्टी अपने आप में सक्षम है और लगातार सरकार भी रही है।
जी।
तो मुझे कोई ऐसा नहीं लगता कि congress के पास कार्यकर्ताओं की कमी है। हाँ, लेकिन इन इनके कार्यकर्ताओं ने कंधे के कंधा मिलाकर हमारे साथ काम किया और उनका हम शुक्रिया भी अदा करते हैं।
सर, आपने अभी कहा कि नेता जो आने वाले हैं उनका स्वागत है, किन नेताओं का स्वागत है? क्या किन्हीं के नाम जो है वो लिस्ट में जारी हैं जो आप हमारे कैमरे पर भी बताना चाहें?
देखिए, लंबी लिस्ट है, मैं आपके कैमरे में तो क्या बताऊं, लेकिन gurgaon के काफी वरिष्ठ नेता जो संपर्क में है और बहुत जल्द आप देखिएगा congress का कुनबा बहुत बड़ा हो जाएगा, घर वापसी बहुत लोगों की होगी।
जी। जी, जी।
और पूरे हरियाणा में आज आप देखिए उदय भान जी के नेतृत्व में, हुड्डा साहब के नेतृत्व में और हमारे डायनामिक हीरो मैं तो कहता हूं हरियाणा के दीपेंद्र जी के नेतृत्व में आज देखिए जिस तरीके से लोगों का हजूम दिन प्रतिदिन कुनबा बढ़ता चला जा रहा है और ये कुनबा आगे भी बढ़ता रहेगा।
जी। अंत में यही पूछना चाहूंगी कि विधानसभा के चुनाव आने वाले हैं, जनता किस आधार पर वोट करेगी? जाति समीकरण को देखेगी, धर्म के समीकरण को देखेगी या विकास को देखेगी, क्या देखेगी?
देखिए, धर्म पे देखना ये किस पार्टी का काम है मेरे को कहने की जरूरत नहीं है।
जी।
जनता केवल और केवल विकास के नाम पर वोट देगी। आप देखिएगा जिस तरीके से आज gurgaon का बुरा हाल हुआ, चाहे सरकारी अस्पताल की बात करें, चाहे बस अड्डे की बात करें, चाहे जल भराव की बात करें, चाहे कूड़े के ढेर की बात करें, आप कहीं भी चले जाओ, पानी की किल्लत आप देख लीजिए, आप बिजली की किल्लत देख लीजिए, एक भी आप ऐसी चीज gurgaon में जो बताओ जो सुचारू रूप से चल रही हो, सिवाय शराब के ठेकों के जो सुचारू रूप से चल रहे हैं आज।
जी। जी।
इसके अलावा कोई भी ऐसी वस्तु अगर हो जो सुचारू रूप से gurgaon में चल रही है तो आप बता सकते हो। जनता इस बार विकास के नाम पर congress को वोट दे।
बहुत बहुत धन्यवाद पंकज जी हमारे साथ बात करने के लिए।
बहुत बहुत।
ये थे हमारे साथ पंकज डावर जी, जिन्होंने बताया कि आखिरकार लोकसभा में जितना प्यार मिला जनता का, उसको किस तरीके से आगे बढ़ाने का प्रयास किया जाएगा और क्या सही में congress अब मजबूत हो रही है या नहीं हो रही है, ये तो आने वाले चुनाव ही तय करेंगे। आप सभी से निवेदन है लगातार हमारे साथ बने रहे और देखते रहे आपका अपना चैनल Viral Sach.